हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और खुशहाल होंगे और मैं भी ठीक हूँ आपकी दुआओं से। सबसे पहले मेरे चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। mamashi vlogs को subscribe कीजिए। चलिए यहाँ पर देखिए, मेरी बहन ला दी थी दो किलो लीची, एक किलो भी नहीं दो किलो ले लेकर आ गई थी। कि मैं बोली कि क्यों इतना लाई बोली, तो वो बोल एक्चुअली एक किलो बोली थी बट वो देने वाला दो किलो दे दिया था, तो चल होके ले लेंगे बोल के वो लेके आ गई थी। मैं मेरे मतलब मुझ हमारे घर के लिए और मेरी बहन के घर के लिए दो किलो, एक किलो बस था, फिर भी वो दो किलो बोल के लेके आ गई थी। Something three hundred kilo, three hundred two kilo something पड़ा था उसको, पता नहीं मुझे उतना सा क्या रेट उसको मिला था। थोड़े से अच्छे भी थे, थोड़े से भी ख़राब भी थे। और कमेंट करके बताइए आपको लीची पसंद है या नहीं। मुझे तो लीची बहुत पसंद है। लीची के सीज़न में मैं अल्हम्दुलिल्लाह लीची खा लेती हूँ। आप यहाँ पर देखिए, ये पहले की क्लिपिंग्स है जो पेंटिंग की, जो भी मैं पेंटिंग का ऐड कर रही हूँ ना, ये पूरे पहले की क्लिपिंग्स है। थोड़े थोड़े क्लिपिंग्स में थोड़े से सेकेंड्स के लिए मैं डाल रही हूँ, ज़्यादा मैं क्लिपिंग्स नहीं डाली। यहाँ पर देखिए और एक एक रूम का था, ये पूरा क्रैक फिलिंग्स चल रहे हैं एज यूजुअल। हर जगह क्रैक्स है, हर जगह पर पता ये पूरे क्रैक फिल्स होते हैं। उसके बाद क्या बोलते उसको, सीलिंग्स पेंटिंग होती। और यहाँ पर वाइट सीमेंट से इन्हों कला रहे थे। यहाँ पर देखिए हर जगह पे पता नहीं क्या फॉल्ट है या कुछ क्रैक्स आ जाते हैं ना कोई भी बिल्डिंग। हमारे घर के मतलब हमारे कॉलोनी के बाहर एक एक कम्युनिटी है जो बड़े बड़े बिल्डिंग्स ट्वेंटी फ्लोर्स के बिल्डिंग्स है, तो वो शायद वो भरने के लिए बॉम्ब्स वगैरह यूज़ किए होंगे शायद, इसलिए तो एक क्रैक्स आ गए। बट हम इस कॉलोनी में आके सिर्फ दस साल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीटेड। तो ये लोग क्रैक फिलिंग कर रहे, शायद पानी के वजह से भी हो सकता है, या जब हम लोग प्लास्टरिंग मतलब हम लोग नहीं वही प्लास्टरिंग करते हैं ना घर बनते इस टाइम, शायद वो टाइम पर भी कोई क्यूरिंग वगैरह नहीं किए तो भी आ जाता बोल के बोल रहे थे। बट नो आइडिया क्यों आता क्या नहीं, इन लोग हम बता रहे थे, ऐसा मैं आपको बताती जा रही थी। तो देखिए हर जगह वो क्रैक फिलिंग कर रहे थे, हर जगह वाइट सीमेंट्स लगा रहे थे, हर जगह क्रैक फिलिंग कर रहे थे। देखिए घर पूरा धूल धूल मैं आपको वही दिखा रही हूँ, हर जगह कितना भी हम लोग कबर्ड्स पूरे खाली, हर जगह खाली है। अब इसके ऊपर उड़ा के चले गए थे उन लोग, अब पूरा उड़ा के गए थे फिर भी निकालने के बाद इतनी धूल है, निकाल अगर नहीं उड़ाए है तो कितनी धूल रहती थी मुझे नहीं मालूम। पूरी हर जगह धूल, हर जगह धूल करके सिर्फ एक दिन में सिर्फ उन लोगों का क्या क्रैक फिलिंग करे थे और वाइट सीमेंट लगा के, क्रैक फिलिंग मतलब वाइट सीमेंट ही लगाते उतना अच्छा। उसके बाद नेक्स्ट, अब उसके बाद हम लोग तैयारी कर रहे, मतलब ये है आपका, मतलब वो हो गया पेंटिंग का पहले का ख़त्म कहानी। अब ये चलिए, ये आपकी मैं आपको रेसिपी दे रही हूँ। बकरीद में तो कुर्बानी का गोश्त रहता घर में, हर घर में रहता। जिस मतलब कौन, हाँ कुर्बानी का गोश्त रहता, कुर्बानी कौन दिए हैं तो उनके घर में तो रहता ना। तो हमेशा कुर्बानी का गोश्त मटन बनाना, बिरयानी बनाना या सालन बनाना, खोरमा बनाना, खैमा बना, कोफ्ते बनाना, खैमा मतलब ओके, मटर कीमा खा खा के बोर हो जाते। चलो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ Munge ki phalli के साथ खैमा मतलब गोश्त डाल के बनाने का। यहाँ पर देखिए मैं पहले से गला के रख ली थी गोश्त। गोश्त में गलाने के लिए क्या डाली थी, पहले गोश्त, हड्डियों का गोश्त ले लीजिए ज़्यादातर। अगर आप नहीं पसंद कर रहे तो नरम भी ले ले सकते हैं। हड्डियों के गोश्त में आप डाल दीजिए नमक, गरम मसाले। गरम मसाले में क्या है, लौंग, चकला, तेज़पत्ता, स्टार अनीस बोलते हैं वो, थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक, हल्दी डाल के इसको गला दीजिए गोश्त। अब सबको मालूम है बकरीद का गोश्त नहीं गलता, तो ओके, अगर वो फ्रिज में चले गया कोई भी गोश्त हो, बकरीद का नहीं, इधर हमारे हैदराबाद में ना अल्हम्दुलिल्लाह बकरीद का गोश्त उतना सख्त नहीं आता और उतनी चर्बी भी नहीं रहती हमारे पास, बट दूसरे एरिया में नहीं मालूम, बट हमारे जो एरिया में रहती उतना चर्बी भी नहीं रहती। तो चलिए वो गलाने, उसमें क्या है, कुछ ज़्यादा चर्बी भी नहीं, कुछ भी नहीं, तो आराम से गल भी जाता। बट जो भी फ्रिज में चले गया गोश्त एक बार तो चमचो तो उसको गलाना पड़ता। यहाँ पर देखिए मैं वही कुकर में, वो कुकर में पहले जो मैं गोश्त गलाई थी वो अलग निकाल दी थी। अब उस कुकर में मैं तेल डाल के थोड़ी सी प्याज तल ले रही हूँ गोल्डन ब्राउन हुए तक बरिस्ता। एक्चुअली मैं अब वीडियो एडिटिंग करते टाइम मुझे याद आ रहा फ्रिज में बरिस्ता बना के रखे हैं बहुत सारा, वो यूजेज नहीं करे, ऐसे पड़ गया, अब याद आ रहा देखिए मुझे। अब उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा डालिए, डालना है क्यों बोले तो ऑलरेडी मैं इसमें कब गलते टाइम डालती थी थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट, हल्दी, गरम मसाला सब कुछ मैं बोली ना, अब अदरक लहसुन का पेस्ट तले जाने के बाद मैं क्या कर रही थी मालूम? जो गोश्त गला हुआ था ना, हरी मिर्ची भी डाली थी गोश्त में गलते उस टाइम। अच्छे से हरी मिर्चियाँ डाली थी भर के अच्छे से मतलब पाँच छः हरी मिर्चियाँ भी डाली थी क्यों मेरे टेस्ट गोश्त में रहना बोल के। तो वो हरी मिर्चियाँ मैं काट काट के तेल में डाल रही थी, थोड़ा सा कलडे हो जाना, थोड़े से अच्छे से फ्राई हो जाना मिर्चियाँ बोल के। अब वो मिर्चियाँ फ्राई होने के बाद यहाँ पर मैं डाली थी दो टमाटर और एक प्याज। टमाटर बहुत महँगे हैं, इसलिए मैं टमाटर की थोड़ा सा कम कर रही हूँ क्वांटिटी। अब एक टमाटर, दो टमाटर और एक प्याज, जो दो तीन टमाटर ले ली थी उतना भी। अब यहाँ पर देखिए अच्छे से इसको भी तलना है, अच्छे से जब तक वो पूरी कच्ची बास नहीं चले जाती जब तक तलते। हमेशा क्या है, कोई भी चीज़ हम लोग ऐसे बनाते ना तो अच्छे से तेल में तलना है, नहीं तले तो भी ओके बन जाता भाई, ऐसा नहीं। थोड़ा सा नमक देख के डाली, क्यों यहाँ पर नमक मैं थोड़ा सा डाली। ऑलरेडी मैं नमक गलते स्टेप अच्छे से अच्छा खासा डाल दी थी, जितना मैं गोश्त में लगता उतना डाल दी थी। अब ये सिर्फ और सिर्फ ग्रेवी के लिए जितना मुझे लगता उतना। हल्दी भी मैं पहले डाल चुकी थी गोश्त में गलते को, तो इसमें भी थोड़ी सी हल्दी डाली हूँ सिर्फ ग्रेवी के लिए। और मसाला भी देखिए, लाल मसाला मैं देख के डाल रही हूँ, क्यों बोले तो हरी मिर्चियाँ मैं पाँच छः पाँच से छः हरी मिर्चियाँ मैं डाल दी थी गलते इस टाइम, तो थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर मैं कम कर रही हूँ इधर, नहीं तो मैं आराम से डालती थी इधर भी। और गरम मसाला भी ऑलरेडी इसमें है, तो थोड़ा सा बैलेंस करने के लिए मैं थोड़ा थोड़ा डाल रही हूँ। और एज़ यूजुअल आपको सबको मालूम है धनिया का पाउडर के बिना कोई भी मसाला मतलब ग्रेवी नहीं बनता। हाँ थोड़े से यहाँ पर देखिए पहले से अब जब से अम्मी कट करके दिखा कट कर रहे थे ना munge ki phalli का साल, munge ki phalli सालन नहीं, munge ki phalli कट करके दे रहे थे हमारे झाड़ में के छे, तो निकाल के मैं बना रही, मतलब अम्मी कट करके दिया, मैं ला के भी धोने रख दी थी। वैसे धोने की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि तो घर में रहते, बारिश तो पड़ रही है अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छे से क्लीन भी हो जा रहे है वो, फिर भी धोना रहता ना कोई भी चीज़ हो। तो देखिए यहाँ पर munge ki phalli डाल के मैं आराम से इसको भून रही हूँ मसाले के साथ, मसाला पूरा अंदर जाना munge ki phalli में या सज्जन की फली। अब इसको क्या बोलते हैं प्लीज़ कमेंट करके बोलिए, मैं तो munge ki phalli बोलती हूँ, हम हमारे घर में तो munge ki phalli बोलते हैं। अब ये देखिए मैं इसको सोच रही थी क्या मैं गोश्त डाल के गलाऊँ या नहीं, या कुकर लगा दूँ या ऐसे खुला पकाऊँ बोल के मैं ऐसे सोच रही थी इस बारे में, क्या करूँ क्या नहीं, मैं आपके साथ वही बात करती, बट ड्यू टू क्या बोलते हैं वो मेरे पास ऊपर चिमनी है तो वो चिमनी की आवाज़ बहुत आती है, इसलिए मुझे वॉइस ओवर देना पड़ता है। एक्चुअली मेरा पूरा वॉइस होता, एक्चुअली वॉइस देती रहती हूँ मैं बीच बीच में, फिर भी क्या है था वो पूरे क्या वह चिमनी की तरफ़ से कुछ नॉइज़ डिस्टर्बेंस की तरफ़ से पूरा बीच बीच में आवाज़ आती रहती तो इसलिए मैं आराम से मेरे टाइम के हिसाब से मैं वॉइस देती हूँ। देखिए यहाँ पर तो जो टमाटर पीस के रखी थी जार में, जो अच्छा सा पानी डाल के अच्छे से रख दी मैं गलने के लिए। अब देखिए मैं सोचती हूँ, फिर मैं समझती हूँ पानी डाल देती हूँ पहले, अब गोश्त गल मतलब Munge ki phalli गलने के बाद डालूँगी गोश्त बोल के समझती हूँ। फिर थोड़ी देर के बाद मुझे ये होता है कि नहीं टाइम हो जा रहा, मुझे अरबिक क्लासेस हो जा रहे, फिर मुझे रोटी भी बनाना है, चावल भी ना बनाना है, तो इसलिए मैं क्या करती हूँ, चलो नहीं होता ऐसा बोल के गोश्त भी डाल दी थी। बाद में मुझे आइडिया समझ में आया नहीं, ऐसे क्या बोलते गोश्त में बाद में डाल दी तो फिर जो मसाले रहते गोश्त में नहीं जाते, तो इसलिए मैं क्या करी डाल दी थी, सब कुछ मिला के डाल के मैं आराम से इसको पकने दूँगी। यहाँ पर देखिए चावल भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं चढ़ा दी थी, क्यों बोले तो चावल भी पकना है थोड़ा, घर में सिर्फ रोटी कोई भी नहीं खाता, चावल थोड़ा सा रहना। हाँ अगर दोपहर में चावल खा दिए तो रात में रोटी रहना, अगर रात में दोपहर में रोटी खा दी तो रात में चावल, ऐसा रहता। दो अगर सुबह दोपहर सुबह और दोपहर में चावल रोटी खा लिए तो रात में कंपलसरी रोटी रहना, मतलब सुबह और दोपहर में रोटी खाए तो रात में चावल रहना, सॉरी कंफ्यूजन हो। हम देखिए सुबह में रोटी खाए थे ना तो ये रोटी का बचा हुआ थोड़ा सा आटा था, अब इसमें पराठे बना दिए तो ये ये क्या दो पराठे होते, शायद दो पराठे हो सकते उतना अच्छा। अब मैं क्या करी इसमें फुलके बना दी, तो फुलके तो छोटे छोटे बना दी, तो आराम से चार पाँच फुलके हो गए थे। आदमी के एक फुल्का थोड़ा सा चावल खा लिए थे अल्हम्दुलिल्लाह रात में। एक हाथ में फ़ोन है, एक हाथ में <laughs> मैं बना रही हूँ, एक हाथ जो सही नहीं है वो आज से मैं आपको कैमरा फोल्ड कर रही थी, फ़ोन फोल्ड कर रही थी। चलिए अब इसको मैं बंद कर दूँगी। हो गया था ये मेरा सालन, जो Munge ki phalli और गोश्त का सालन। मैं आपको उसको लास्ट में दिखाऊंगी कैसा बना क्या नहीं। अब यहाँ पर देखिए मेरे चावल भी बन रहे थे, खाना तैयार हो रहा था मेरा। यहाँ पर देखिए तवा रख दी थी और उसको मैं एक्चुअली दो सीटी लगाई, सीटी लगा या ना लगाओ आप ऐसे भी बना सकते Munge ki phalli और गोश्त। आप भी बनाइए इस बकरीद के गोश्त के साथ और मुझे कमेंट करके बताइए, डिफरेंट सा रहता। हमेशा क्या बोलते हैं बिरयानी, पुलाव, तहारी ऐसा कुछ खाने से कुछ डिफरेंट से भी आपको तरकारी में डाल के खा सकते हैं। तो कितने हो गए, पाँच हो गए। देखिए मैं आपको दिखा रही थी कितने पेड़े हो गए। मैं पाँच बनाई थी, अम्मी आके अभी थोड़े मोटे हैं बोल के थोड़े से छोटे छोटे करके शायद छः बना दिए होंगे, आइडिया नहीं है मुझे उतना। अम्मी बोले चल मैं बेलती हूँ, तू पलटा ले रोटियाँ, तू सेक ले, बोल के अच्छी बात है बोल के अम्मी बेल रहे थे, आके बीच में आ गए थे अम्मी, नहीं तो मैं ही बेलने के लिए तैयार हो गई थी। अम्मी बोली नहीं चल तेरे को बेलने नहीं आता ठीक से, मैं बेल देती हूँ तू सेक ले बोल के अम्मी आ गए थे। अच्छी बात है बोल के जब तक खाना पक रहा था सालन भी बन गया था मेरा, और अम्मी के साथ मैं ही और मेरी अम्मी की बातों चल रहे थे बीच बीच में। और देखिए छोटे छोटे भाई पूरियाँ, जितने पूरियाँ रहते उतना फुलके बना रहे थे, ज़्यादा नहीं।
बिना तेल के फुलके अच्छे से रहता रोटी आ, क्या बोलते हैं मटन और Munge ki phalli के साथ अच्छा रहता है। कुर्बानी का गोश्त है चिकना। देखिए हमारे हैदराबाद में जो बकरे रहते ना उसमें चिकनाहट नहीं रहती और चर्बी भी नहीं रहती, आराम से बना सकते। मगर हम लोग जो बकरे लेते हैं हमेशा यहाँ पर तो उसके पास इतनी चर्बी नहीं रहती, बहुत कम रहती। मैं हम लोग हमारे गांव में पहले देते थे, बचपन से हम लोग देते थे कुर्बानी, तो जब देखते थे इतनी इतनी बल्ला की चर्बी आती थी, पाँच पाँच किलो तीन तीन किलो। बाप रे घर में क्या करना, इतनी बल्ला चर्बी रख लेके तो सबको बांट देते थे दाल के हिस्सों के साथ। अब यहाँ पर उतना नहीं आता, असल चर्बी नहीं नहीं रहती, इतनी भी नहीं रहती। यहाँ पर देखिए फूल के आराम से मेरे फूल भी रहे थे, थोड़े बहुत फूल रहे थे, थोड़े बहुत नहीं फूल रहे थे। चलो ओके, थोड़ा सा कुछ भी गड़बड़ होगी, कुछ भी थोड़ा सा, हाँ मतलब क्या बोलते चिमटे का कुछ भी नोक लग गया तो भी रोटी नहीं फूलती। ये तो ये थोड़ा सा पतला बेलते हैं ना, थोड़ा सा मोटा है तो ओके, बट क्या है थोड़ा सा आटा था, आदमी की एक रोटी आना बोल के छोटे छोटे कर लिए। चलो यहाँ पर मेरी रोटियाँ पूरी कंप्लीट हो गए, पाँच से छः रोटियाँ मैं आपको यही दिखा रही थी, पूरे कंप्लीट हो गए। अब एक ही रोटी बची हुई है तवे पे और खाना भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बन गया, नहीं बना अभी। अब इसको खाने में मैं निथारना है, इसको निथारने के बाद मेरा काम अभी बाकी रहता, दम को देना है चावल। अब यहाँ पर देखिए मैं जुगाड़ू आइडिया लगाती हूँ, बहुत जुगाड़ू हूँ या कंजूस बोलो, कुछ भी बोल लो। और आप भी ऐसे कोई करते प्लीज़ नए व्यूवर्स प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। mamashi vlogs को subscribe करिए। देखिए यहाँ पर हो गया, मैं बंद कर दी थी चूल्हा, मेरा सब कुछ कंप्लीट हो गया, रोटी भी कंप्लीट हो गई, खाना भी कंप्लीट हो गया, चावल भी बन गया था, निथार के दम पे छोड़ रही थी। मगर दम पे कहाँ पर छोड़ी देखिए आप लोग अच्छे से देखिए, जुगाड़ू आइडिया मेरा। मैं दम पर साइड में नहीं छोड़ी थी, तवे पे छोड़ी थी। क्यों बोले, जस्ट जब भी मैं तवा बंद करी थी, तवा बहुत गर्म था तो मैं चल मैं समझी क्यों दूसरा गैस चूल्हा जला के वेस्ट करना। देखिए तवा गर्म है, आपको ही दिखा रही थी आपको, देखिए तवा गर्म है, चलो तवे पे ही चावल पूरा दम हो जाता। अब बिरयानी वगैरह सब कुछ दम करते ना तवे पे त, तो ये समझी, इसलिए मैं तवा बंद कर, मतलब तवा बंद हो के था, गर्म था, तवा गर्म था, तो चावल खाना निथारने के बाद मैं उसमें रख दी थी, मेरा खाना भी दम हो जाएगा। चलो यहाँ पर देखिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सालन जो Munge ki phalli और गोश्त के साथ मैं बनाई थी, आपके साथ टेस्ट नहीं, टेस्ट नहीं, उसका लुक दिखा रही थी आपको, टेक्सचर दिखा रही थी कैसा बना क्या नहीं।
देखिए कितना सा भाप निकल रहा है, गरम गरम है ना। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद देखिए यहाँ पर लुक कैसा आ गया। एक्चुअली ठंडा होने के बाद ना पूरा तेल वगैरह सब कुछ ऊपर आ जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए यहाँ पर कितना अच्छा सा दिख रहा है। आप भी ऐसा ट्राई कीजिए, बनाइए, खाइए और मुझे भी कमेंट करके बताइए। और इसमें खोपरा वगैरह भी डालना है तो डाल सकते, नहीं तो नहीं, बट अवॉइड कीजिए। क्यों बोले तो कुर्बानी के गोश्त में ऑलरेडी थोड़ा सा चर्बी रहती थोड़े, तो इसलिए अब पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं। यहाँ पर देखिए मेरा छोटा भगत सिंह की उसकी ड्राइंग चल रही थी। चलो अब Munge ki phalli gosht की रेसिपी आप लोग देख चुके, बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए। चलो अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।